वेलिकम टू WS QTEC चैनल आज इस वीडियो टुटोरियल में अपन अधर टेस्टिंग टैप्स में पढ़े हैं अधर टेस्टिंग टैप कौन-कौन से होते हैं आज उनके बारे में अपन यहां पर डिटेल में पढ़े हैं तो स्टार्ट करते हैं अपन ये 3 proof testing होती है जिनके बारे में आज आपन पढ़ेंगे फंस्ट है अपनी lag पफमेस टेस्टिंग सेकेंड है अपनी यूजबलिटी टेस्टिंग और थार्ड है अपनी यू यून एस्टिंग यूश दिंक यूज़र इंत्रफेस टेस्टिंग स्टार्ट करते हैं पर्फर्फर्मेंस टेस्टिंग, पर्फर्मेंस टेस्टिंग क्या होती है, वो अपन पर्फर्मेंस टेस्टिंग में चेक करते हैं, इस पर्फर्मेंस टेस्टिंग के फोर पार्ट होते हैं, अपन फर्स्ट पार्ट देखते हैं कौन सा होता है, लोड टेस इसका slogan है predefined user, आप क्या करते हैं, आपके पास आपके application है, आप उसे predefined, आप खुट decide करते हैं, कि for example, 10 user एक साथ application में login करेंगे, यह क्या हो गया, predefined हो गया, 10 user, आप 10 user का data provide कराएंगे application को, और उसका क्या check करेंगे, response, वो आपके application, 10 user at a time, आपके application को use करते हैं, तो उस application का क्या response होता है, second part आता है, इसमें, stress testing, नाम से पर अचलता stress, skilly slogan है, overloading of users, आप 10 user को एक साथ काम करा रहे थे, अब 10 की जगे, 20 user एक साथ आपकी application में login करेंगे, तब आप क्या check करेंगे, उसका response, जब एक साथ user login करेंगे, तब आप उसका application का response check करेंगे, थर्ड बाट आता है, इसमें, endurance testing, इसका slogan है, for longer duration of time, आपने predefined user था, उसमें क्या था, 10 जनों को एक साथ आपने login कराया था, अब उन 10 जनों को एक घंटे के लिए, continuously login करा के आपको देखना है, तो अब क्या हो गया, यह time आगया आपका, duration आगया, इस duration के बीच में आपको क्या करना है, आपके application का response check करना है, next part है इसका volume testing, volume testing के slogan है, use amount of data checking in database, क्या हो रहा है, आप database को test कर रहे हैं, database को कैसे test कर रहे हैं, आपने जब 10 user को login कराया है, एक साथ, तब आप क्या कर रहे हैं, उसका response check कर रहे हैं, तो वो 10 जने जब login करेंगे application में, तब क्या होगा, उसका database भी fetch होगा, और information को भी store करेगा, तो use amount of data, आप database में दे भी रहे हैं, और वहां से retrive भी कर रहे हैं, तो उस बीच में आप क्या करेंगे, database को check करेंगे, कि मेरा database का response कैसा होता है, next topic दिखते है अपन, usability testing, discuss लोगने, how easy to use, आपकी application कितना easily, कोई user, जिससे आप application provide करा रहे हैं, या जिसने आपकी application को own किया है, वो कैसे use करता है, कितना easy होता है, उसके लिए उस application को use करना, इसमें भी दो types होते हैं, first type देखते हैं, अपन, accessibility testing, easy to access, आपकी application की कितनी easy है, किसी भी user को use करने के लिए, for example, आपने एक flick screen बना दिया, flick screen का panel बना दिया, आपकी application के start में, तो अब क्या होगा, flick screen से क्या होगा, कोई नया user आएगा, तो क्या करेगा, flick screen पर देख सकता है, कि आपकी application क्या-क्या provide करवाने वाली है, तो वो क्या होगा, किसी भी नए user के लिए easy होगा, आपकी application को समझे ना, कि पहले इसमें यह होगा, पहले इसमें registration करना पड़ेगा, फिर login करना पड़ेगा, उसके बाद अपका order place होगा, तो यह क्या होगा, easily access कर पा रहा है, कोई user आपकी application को, second part है, इसका, localization testing, इसके लिए slogan है, global use, localization क्या होता है, YouTube का example लेते हैं, globally used है YouTube, आप इसे यहाँ पर use कर रहे हैं, राजस्तान में, तो यह आपको Hindi language प्रवाइड करा रहा है, अगर आप इसे गुजरात में use करेंगे, आपको गुजराती language प्रवाइड कराएगा, अगर आप UK में use करते हैं, तो UK की English यूज़ करा रहा हैगा, अग आपके application में भी क्या होना चाहिए, यह feature होना चाहिए, जैसे आज राजस्तान में, तो राजस्तान की language यूज़ करेंगे, हिंदी, आपको गुजरात में जाते हो, आपके application launch हो रही है, कोई गुजरात का user उसे use कर रहा है, तो गुजराती language में होनी चाहिए, means localization की language उसमें default होनी चाहिए, ताक कि कोई भी, किसी भी city का user उसे easily अपनी language में use कर सके, next topping दिखते हैं अपन, UI testing, look and feel of application, look and feel, मैंने पताया था, user interface look and feel, आप इस diagram को देखी, इसमें क्या है, बहुत सारी tiles बनी भी है, coloring tiles बनी भी है, message के लिए yellow color है, search के लिए red color की tiles है, music के लिए dark red color की tiles है, और sharing के लिए आपकी light blue color की tiles है, तो इससे क्या हो रहा है, आप easily उन्हें search कर पा रहे है, आपको पता चल जाएगा, हाँ यह yellow color की tiles है, तो वो मैंने message की tiles है, तो यह क्या हो रहा है, इसका look and feel है, देखो आप इस diagram को कितना सुन्दर रग रहा है, इसका look and feel, आपको अच्छा लगर है, आपकी हर type का color एक अलग है, अब देखते हैं, UI testing के points क्या होता है, first point होता है, इसमे, text box, आप text box को color कर सकते हैं, जिससे आपकी application अच्छी लगे रहे, second है इसमे, radio buttons, आप क्या कर सकते हैं, आपकी application में radio buttons प्रोवाइड कराईगे, तो उससे क्या होगा, look and feel आपका better होगा, third point है, इसमे, drop down list, just say for example, आपको country को डाल रहे हैं, तो country में आपके तरे, एक drop down के list प्रोवाइड करा हैं, उसके अंदल आप country का selection option लगे, उससे क्या होगा, user को बहुत सारी countries दिखेंगी, तो आपके drop down list open होगी, तो drop down क्या करता है, एक look को बढ़ check box लगाई है, उससे क्या आता है, उसके ओब एक right click होगा, तो वो आपका क्या करता है, application के response को look and feel को बहुत improve करता है, okay, thank you for watching this video, अगर आपको कोई query हो तो please आप हमें comment box में पूछ सकते हैं, और अगर आपको हमारा video पसंद आया हो, तो please हमारे video को like करे, and अपने friends के साथ share कर and do subscribe for more videos, thank you